नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel IC tech में। ये वाली वीडियो आज थोड़ी सी स्पेशल होने वाली है क्योंकि मैं इस वीडियो में पहला qna करने जा रहा हूँ। आपके जितने भी सवाल हैं मैं उसके सारे का आंसर दूंगा और मेरी जो कि टू के सब्सक्राइबर कंप्लीट हो गए हैं उसकी जितनी भी जर्नी रही है उसके बारे में सारा आपको बताऊंगा। हाँ, ये टू के सब्सक्राइबर तो ज़्यादा बड़ा नंबर नहीं है, पर ये मेरे लिए बहुत बड़ा नंबर है क्योंकि मेरे साथ टू के सब्सक्राइबर मेरी यूट्यूब फैमिली जुड़ी हुई है। उनका मैं तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ और मैं आपसे ये भी वादा करता हूँ कि मैं आपको कभी भी निराश नहीं करूँगा इस चैनल की किसी भी वीडियो से। मैं हमेशा आपको ट्रूली टेक की इन्फॉर्मेशन देता रहूँगा। हाँ, मैं थोड़ा सा पीछे रेगुलर नहीं रह पाया क्योंकि मेरे साथ ऐसी कंडीशन ही ऐसी हो रही थी, तो मैं इस वजह से आपके साथ रेगुलर नहीं हो पाया। पर मैं आगे आने वाली वीडियोस में लगातार आपके साथ रेगुलर रहूँगा और आपको हर टाइप की टेक इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करता रहूँगा। और इससे भी बड़ा नंबर जब भी हो पाएगा जब आप लोग सपोर्ट करेंगे। तो सबसे पहले तो मैं आप सबका तहे दिल से धन्यवाद करना चाहता हूँ कि आप सब लोग मेरे चैनल से जुड़े। हाँ, मेरी इतनी बड़ी फैमिली तो नहीं हो पाई है जिस पे आप प्राउड कर सकें, पर मैं उम्मीद करता हूँ कि ये फैमिली काफ़ी ज़्यादा बढ़ेगी और आप लोग मुझे ज़्यादा सपोर्ट करेंगे। मैं थोड़ा सा गिव अवे का भी प्लान कर रहा था, पर ये कोविड की रिस्ट्रिक्शन की वजह से मैंने इसको पोस्टपोन कर दिया। और जब भी मेरे फाइव के सब्सक्राइबर कंप्लीट हो जाएंगे तो मैं एक अच्छा गिव अवे प्लान कर रहा हूँ, जो कि आपको जब ही देखने को मिलेगा जब मेरे फाइव के सब्सक्राइबर कंप्लीट हो जाएंगे। तो सबसे पहले तो मैं अपना qna सेक्शन स्टार्ट कर देता हूँ, जिससे कि आपके सारे क्वेश्चन के आंसर आपको मिल सकें। तो सबसे पहले तो जो सबसे ज़्यादा पूछे जाने वाला सवाल है वो है मेरा नाम, मैं कहाँ रहता हूँ और मैं क्या करता हूँ। तो उसका आंसर मैं आपको दे देता हूँ। और मेरा नाम हर्ष है और मैं हरियाणा के अम्बाला में रहता हूँ और मैं इस टाइम अपनी पोस्ट ग्रेजुएशन कर रहा हूँ और उसके साथ साथ मैं वी एफ एक्स और वीडियो एडिटिंग भी करता हूँ। मेरा जो मेन काम है वो वी एफ एक्स और वीडियो एडिटिंग का ज़्यादा है और ये वाला जो चैनल मैंने सिर्फ आपसे इंटरेक्शन के लिए ही क्रिएट किया था ताकि मैं लोगों को एक अच्छी टेक्नोलॉजी प्रोवाइड कर सकूँ, क्योंकि स्टार्टिंग से ही मेरा टेक्नोलॉजी में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट था और मैंने इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा रिसर्च की थी। तो जितनी नॉलेज मैंने गेन की थी तो मैंने सोचा और लोगों को प्रोवाइड कर सकें। और सेकंड क्वेश्चन पूछा है पारुल सैनी जी ने, ये पूछती हैं how you got interest toward video making. तो उसका आंसर मैं आपको दे देता हूँ। वीडियो एडिटिंग में मेरा इंटरेस्ट शुरू से ही था। मैं अपनी एक ऐसी दुनिया क्रिएट करना चाहता था जिसको मैं अपने एंगल से क्रिएट कर सकूं, तो इसीलिए मैंने वी एफ एक्स और वीडियो एडिटिंग का रास्ता चुना ताकि मैं अपने अकॉर्डिंग एक वर्ल्ड अपना क्रिएट कर सकूं। और एक और क्वेश्चन पारुल सैनी जी ने पूछा है कि पैसा कब आएगा, तो उसका आंसर मैं आपको लास्ट में बताऊंगा कि मेरा पैसा आ रहा है या नहीं। उसके बाद की अगर मैं क्वेश्चन की बात करूँ तो वो पूछा है आर जे मोहित जी ने। वो पूछते हैं कि कितने जी बी का मेमोरी कार्ड कितने जी बी रैम वाले फ़ोन के लिए सही रहता है ताकि मेमोरी कार्ड डैमेज और हैंग ना हो। तो आर जे मोहित जी, मैं आपको बता देता हूँ कि मेमोरी कार्ड की जो कैपेसिटी है फ़ोन पे पहले ही लिखी होती है और अगर आप कोई एक नया फ़ोन लेंगे तो उसमें आपको पहली वार्निंग लिखी होगी कि आप इतनी जी बी तक का मेमोरी कार्ड इसमें यूज़ कर सकते हैं और उससे ऊपर का भी मेमोरी कार्ड अगर आप उसमें यूज़ करेंगे तो वो सपोर्ट ही नहीं करेगा, तो डैमेज तो उसमें होने का सवाल नहीं होता है। तो अगर आपको ये जानना है कि आपके फ़ोन में कितने जी बी का मेमोरी कार्ड सपोर्ट रहता है तो आप उसकी ऑनलाइन वेबसाइट में जाकर देख सकते हैं कि कंपनी ने उसमें कितने जी बी तक का मेमोरी कार्ड का सपोर्ट दिया है। और उसके बाद की अगर मैं क्वेश्चन की बात करूँ तो वो पूछा है अनुज जी ने।
अनुज जी पूछते हैं कि मोटो ऑफ ह्यूमन लाइफ। तो अनुज जी मेरे अकॉर्डिंग मैं आपको बता देता हूँ कि अगर आप ह्यूमन लाइफ का मोटो ढूंढने जाएंगे तो आप उसी में उलझ कर रह जाएंगे। आपको सिर्फ ये ज़िंदगी जीने के लिए मिली है। अगर आप इसका ज़िंदगी का मोटो ढूंढने जाएंगे तो आप कभी भी इस ज़िंदगी को नहीं जी पाएंगे। तो ऑब्वियसली ज़िंदगी का मोटो फाइंड करने की बजाय आप उसको जिएं और उसको अच्छा जिएं और उसको अपने इतना यादगार बनाएं कि आपके जाने के बाद भी आपकी दुनिया उसको याद करे। उसके बाद की अगर मैं क्वेश्चन की बात करूं तो वो पूछते हैं सौरभ सैनी जी। वो पूछते हैं कि मैं उनके गांव कब आऊँगा। तो मैं उन ये तो बात तो उनको बता दूं कि मैं उनके गांव जल्दी आऊँगा और उनसे जल्दी मिलूंगा। उसके बाद का जो क्वेश्चन पूछते हैं तुषार भट्ट जी। तुषार भट्ट जी पूछते हैं कि पार्टी कब देंगे। तुषार भट्ट जी पार्टी नहीं भंडारा कराएंगे, एक बार टेन के सब्सक्राइबर कंप्लीट हो जाएं। ये तो फिर आप लोगों पे डिपेंड है कि आपको कब पार्टी लेनी है। उसके बाद की अगर सवाल की बात करूँ तो वो पूछते हैं अभिषेक सैनी जी। वो पूछते हैं कि व्लॉग चैनल कब स्टार्ट करेंगे। मेरा भी बहुत मन है व्लॉग चैनल स्टार्ट करने का, और मैं आपको बता नहीं सकता कि मेरे को घूमने का इतना ज़्यादा शौक है जिसका कोई अंत ही नहीं है। तो ये वाला जो प्रोजेक्ट है ये मैंने भी सोचा था और मैं ये बहुत ज़्यादा जल्दी इंप्लीमेंट भी करूँगा। और उसके बाद की अगर सवाल की बात करें तो वो पूछा है सरबजीत स्टार जी ने। वो पूछते हैं how are you sir. I am fine sir, I am enjoying sir. <laughs> बस आप सब लोग खुश रहेंगे तो मैं भी खुश रहूँगा। और उसके बाद की अगर सवाल की बात करें तो वो पूछा है कुणाल जी ने। कुणाल जी पूछते हैं एम आई यू आई और स्टॉक में दोनों में से क्या सही है और क्या गलत है और क्यों। तो मेरे हिसाब से तो स्टॉक एंड्रॉयड ज़्यादा सही है और एम आई यू आई भी सही है, पर ये आपके चॉइस के अकॉर्डिंग है कि आपको क्या चीज़ ज़्यादा अच्छी लगती है। एम आई यू आई तो उन्होंने कस्टमाइज़ कर रखा है और अपने अकॉर्डिंग उन्होंने पेश कर रखा है, और स्टॉक एंड्रॉयड का जो स्पीड है वो काफ़ी बढ़िया है और उसका एक्सपीरियंस भी काफ़ी अच्छा मिलने वाला है। ज़्यादातर आपको थीम का थोड़ा सा फ़र्क मिलेगा, वो आप कभी भी स्टॉक एंड्रॉयड में जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। पर हाँ, कैमरे के मामले में एम आई यू आई काफ़ी बढ़िया है, उसमें काफ़ी अच्छे फीचर्स उन्होंने ऐड कर रखे हैं। अगर आप एक कैमरा फ्रीक हैं तो आपके लिए एम आई यू आई ज़्यादा बेटर रहेगा। और तो मैं तो सिंपल सी ज़्यादा चीज़ें पसंद करता हूँ तो मुझे स्टॉक एंड्रॉयड ज़्यादा पसंद है। ये तो आपके चॉइस के अकॉर्डिंग है कि आपको क्या चीज़ ज़्यादा अच्छी लगेगी। एम आई यू आई का तो ये है कि ये पूरा एप्पल बना देंगे थोड़े दिनों में, अगर इनका थोड़ा सा अच्छा काम चल गया, क्योंकि इनके लगभग एप्पल की ही कॉपी होती है। इनके फ़ोन के डिज़ाइन से लेकर इनके पूरा यू आई पूरी एप्पल की कॉपी के लगभग बराबर है। तो ये थे सारे क्वेश्चन जो कि आप लोगों ने पूछे थे, और ये थोड़े से मैंने शॉर्ट नोटिस में पूछे थे जो कि ज़्यादातर कवर नहीं हो पाए। और हाँ, एक क्वेश्चन जो कि अधूरा रह गया था वो था पैसों के बारे में। तो लगभग ढाई साल की मेहनत करने के बाद मेरी मोनेटाइजेशन ऑन हुई और मेरी थोड़ी सी अब इनकम हो रही है। पहले ढाई साल मैंने बिना इनकम के काम करा है और मैं इनकम की तरफ ज़्यादा ध्यान भी नहीं देता हूँ। मेरा काम है एक अच्छा कंटेंट बनाना जो कि आप सब लोगों को पसंद आए। और अभी इनकम मेरी इतनी नहीं हो पाई है कि बैंक में आ जाएगी, तो आप समझ लीजिए कि उसके बीच के थोड़ा सा गैप के बीच में है और उतना ही मेरे अभी इनकम हुई है। और इस इनकम से मैं एक बजट स्मार्ट वॉच ले सकता हूँ, तो आप खुद ही गैस कर लीजिए। तो ये थे सारे क्वेश्चन जो कि आप सब लोगों ने पूछे थे।
और मैंने ज़्यादातर आपके क्वेश्चन कवर करने की कोशिश की थी। तो जिनके क्वेश्चन मैं कवर नहीं कर पाया तो उनको मैं थोड़ी सी सॉरी बोलता हूँ कि मेरे पास थोड़ी सी टाइम की शॉर्टेज थी। आने वाली वीडियो में मैं स्पेशली qna रखूँगा आप सब लोगों के लिए और उस सब में आप सबके सारे क्वेश्चन कवर करूँगा। और हाँ, एक और सजेशन मैं आपसे चाहता हूँ कि आपको इस चैनल से क्या और नया चाहिए, तो आप सारे सजेशन अपने कमेंट बॉक्स में जरूर कमेंट करें ताकि मैं उससे थोड़ा सा इम्प्लीमेंट कर सकूं। तो आखिरी बार मैं इस वीडियो में आप सब लोगों का thank you करना चाहता हूं कि आप सब लोग मेरे से जुड़े और मुझे सपोर्ट किया। ऐसे ही आप मुझे सपोर्ट करते रहिए ताकि हमारी फैमिली ज़्यादा बड़ी बन जाए और आप इससे आप अपने आप को प्राउड कर सकें। तो आपको सिर्फ मुझे सपोर्ट करते रहना चाहिए, आपका सपोर्ट ही मेरे लिए बहुत बड़ी चीज़ है। और इसी के साथ साथ मैं आपसे विदा लेता हूँ, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.